एक कहावत है, जैसा देश वैसा भेष। भाई ये जो xiaomi, ये जो Redmi, ये जो M I, हर एक भाई एक ही है, पर डिफरेंट काइंड ऑफ कंट्री में डिफरेंट काइंड ऑफ स्मार्टफोन आता है। सेम स्मार्टफोन डिफरेंट नेम पे, डिफरेंट ब्रांडिंग पे। हाँ, क्योंकि यहां पे रीब्रांडिंग का खेल खेला जाता है xiaomi की तरफ से। भाई लोग, आप जानते हो xiaomi या Redmi की तरफ से लॉन्च किया गया था चाइना में Redmi Note nine Pro five G और Redmi Note nine four G वो तो Redmi nine Power के नाम से आया था। हाँ, इसका unboxing आ जाएगा, मैंने ऑर्डर प्लेस कर दिया है। और जो Mi ten i ये बहुत जल्द भारत में आ रहा है और ये जो Mi ten i है ये rebranding of Redmi Note nine Pro five G। चलिए, स्पेक्स आ चुका है, कंफर्म लॉन्च डेट आ चुका है और प्राइस भी कुछ हद तक निकल के आया है। सब कुछ मिला के इस इंटरेस्टिंग वीडियो पे मैं आपके साथ हूं, आपका भाई सुमन। तो चलुन करबो ना are देरी, शुरू करी ताड़ाताड़ी। Redmi Note nine Pro five G rebranding होके आ रहा है Mi ten i के नाम से। इसका लॉन्च डेट कंफर्म हो चुका है और xiaomi के ऑफिशियल वेबसाइट में भी ये आ चुका है। ये फिफ्थ ऑफ जनवरी भारत में लॉन्च होने वाला है। और यहाँ पे टीज आप अगर आप देखोगे टीजर तो एक सौ आठ मेगापिक्सल को हाईलाइट किया गया है xiaomi की तरफ से और ये कहीं ना कहीं Realme x seven Pro को कंपीट करेगा, ये मुझे लगता है। क्या आपको लगता है? चलिए इस बात पे सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को पुश करके ऑल कीजिए और हो सके तो एक लाइक और कमेंट्स जरूर कर दीजिएगा। तो ये जो Mi ten i भाई M I का ब्रांडिंग है, यानी दाम यहां पे कुछ हद तक ज्यादा ही होगा। तो क्या दाम होगा, मान के चलिए जो चाइना में लॉन्च हुआ था वो अठारह हजार में Redmi Note nine Pro five G, और अगर M I का जो ब्रांडिंग के साथ ये आ रहा है, उम्मीद किया जा रहा है बाईस से तेईस हजार इसका प्राइस हो सकता है। पर मेरा दिल कह रहा है भाई बीस हजार में ये लॉन्च कर दो। आप क्या कहते हो? चलिए बात करते हैं यहाँ पे डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी। तो डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी आपको सेम ही मिल जाएगा Redmi Note nine Pro five G के तरह। पीछे में राउंड शेप में आपको कैमरा मॉड्यूल मिलेगा जहां पे आपको चार कैमरा मिल जाएगा। ग्रेडियंट कलर्स ग्लास का यूज किया गया है और यहां पे कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन भी दिया गया है। और जो फ्रेम वो इस बार पॉलीकार्बोनेट का है। हाँ, इस बार आपको I P fifty three certified देखने को मिल जाएगा, यानी वाटर रिपेलेंट कोटिंग के साथ यहां पे आपको मिल जाएगा पीछे का बैक। और यहां पे आपको साइड में fingerprint scanner, U S B type C, three point five M jack, secondary noise cancellation mic और I R blaster भी देखने को मिल जाएगा। अब बात आता है डिस्प्ले। भाई यहां पे six point six seven inches का एक I P S L C D panel का यूज किया गया है, जहां पे अगर आप देखोगे चार सौ पचास निट्स मैक्स ब्राइटनेस दिया गया है, पंच होल मिडिल में है और एक सौ बीस हर्ट्ज हाई रिफ्रेश रेट के साथ आ रहा है। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन है, तीन सौ पचानवे पीपीआई डेंसिटी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। और इसका बेजल्स काफी कम लगा मुझे, तो व्यूइंग एंगल काफी बढ़िया होगा और यहाँ पे आपको वाइड वाइन एल वन का सपोर्ट भी मिल रहा है। चलिए बात करते हैं अब यहाँ पे रैम एंड रोम की। तो जो बेस वेरिएंट उसका ही प्राइस बाईस से तेईस हजार होगा, छह जीबी एक सौ अट्ठाईस जीबी, आठ जीबी एक सौ अट्ठाईस जीबी करके आएगा। U F S two point two storage type और L P D D R four X RAM type मिलेगा। हाइब्रिड सिम स्लॉट के साथ जो Mi ten i वो आ रहा है। अब टू पॉइंट टू इसका जो स्पीड वो आपको ज्यादा मिलेगा। अब बात आता है प्रोसेसर, तो यहां पे क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का सेवन फिफ्टी जी ये प्रोसेसर यूज किया गया है और ये एट एन एम टेक्नोलॉजी पे आधारित है। साथ में यहां पे आपको ऑक्टा कोर प्रोसेसर मिलता है, जो दो कोर वो two point two gigahertz Kryo five hundred seventy पे क्लॉक्ड है और छह कोर वन पॉइंट एट गीगाहर्ट्ज पे यानी कायरो फाइव सेवेंटी में ये क्लॉक्ड है। एड्रीनो सिक्स वन नाइन ये जीपीयू आपको मिल जाता है। तो परफॉर्मेंस आपको काफी अच्छा मिलेगा क्योंकि यहाँ पे स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर है और सेवन सीरीज का। साथ में यहाँ पे आपको ऑप्टिमाइज कैमरा देखने को मिलेगा और आपका जो हीटिंग इशू वो भी यहाँ पे नहीं मिलेगा। अब कैमरा भाई ये इसका हाईलाइटिंग फीचर है, एक सौ आठ मेगापिक्सल का primary camera with Samsung sensor और आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, दो मेगापिक्सल का मैक्रो, दो मेगापिक्सल का डेप्थ, ये खास नहीं लगा। आपको क्या लगा भाई? एटलीस्ट बारह मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड देना चाहिए था, या तो भाई एक पांच मेगापिक्सल का मैक्रो ही दे देते या डेप्थ। अब इसके बाद सामने में आपको सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। अब ठीक है, देखते हैं जब आएगा भाई जरूर इसका unboxing और रिव्यू लेके आऊंगा। अब इसमें बैटरी चार हज़ार आठ सौ बीस एम एच का बैटरी मिलता है, तैंतीस वाट का आपको चार्जर मिलता है और ये जो तैंतीस वाट का चार्जर है वो आपको बॉक्स में ही मिल जाएगा और जो अट्ठावन मिनट पे फुल चार्ज करने में सक्षम होगा। और इसमें एंड्रॉइड टेन और M I U I twelve आपको देखने को मिलेगा। हर एक सेंसर है, फेस अनलॉक का फीचर्स भी आपको मिल जाएगा। तो ये था ये जो Mi ten i, इसका कुछ स्पेसिफिकेशन। उम्मीद करता हूं फोन आपको अच्छा लगेगा। आने दीजिए, देखते हैं आपको क्या लगता है प्राइस क्या होगा, बीस हजार या बाईस हजार, तेईस हजार या चौबीस हजार, जरूर कमेंट्स कीजिएगा। चलिए सब हम वेट कर रहे हैं फिफ्थ ऑफ जनवरी के लिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।